नमस्कार दोस्तों, spstudypoint के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से bsc2ndsemesterchemistry का ऑब्जेक्टिव सॉल्व पेपर हम डिस्कस करने वाले हैं। ऐसे विद्यार्थी जो बीएससी फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर में हैं और उनका एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर होना है, उन सब के लिए आज की ये क्लास खासकर महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि दोस्तों इस क्लास में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हल कराने वाला हूं, जो कि 2022 सत्र का है और राजा महेंद्र प्रताप अलीगढ़ विश्वविद्यालय का ये क्वेश्चन पेपर है, जिसमें 75 क्वेश्चंस mcq मोड में पूछे गए हैं, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। सेम इसी प्रकार के प्रश्न आपकी यूनिवर्सिटी में पूछे जाएंगे और रिपीट होने की गारंटी है, इसलिए इस प्रश्न पत्र को ज़रूर आप तैयार करके अपने एग्जाम में जाइए। जैसा कि कल, आ, कुछ विश्वविद्यालय का पेपर है, तो आप सब लोग इन प्रश्न पत्रों को तैयार करके जाइएगा, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। और इसके पहले जो मैंने मॉडल पेपर आपको सॉल्व कराया था वो भी आप तैयार कर लीजिएगा। ये आज का सेकंड मॉडल पेपर है जो मैं आप सबके लिए लेकर के आया हूँ। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और सॉल्व करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और जो भी हमारे इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
तो स्टार्ट करते हैं आज के इस प्रश्न पत्र को सॉल्व करना। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, जो कि पूछा गया है कि सुक्रोज या जिसे कैन शुगर कहते हैं is a disaccharide, one molecule of sucrose on hydrolysis give. Sucrose जिसे गन्ने की शर्करा कहते हैं और यह एक क्या होता है, डाइसैकेराइड है। तो सुक्रोज का एक अणु जल अपघटित होकर के क्या देता है? सुक्रोज का फॉर्मूला आप सभी को पता होगा। सुक्रोज का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है और ये डाइसैकेराइड है, इसे कैन शुगर के नाम से जानते हैं। और जब इसका हाइड्रोलिसिस कराएंगे एच टू ओ के साथ, यानी जल अपघटन कराएंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक तो आपको मिलेगा ग्लूकोज और दूसरा मिलेगा आपको फ्रक्टोज। ओके, तो इस प्रकार से आप देखिए कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर सी, एक ग्लूकोज के अणु प्लस फ्रक्टोज के अणु प्राप्त होते हैं जब हम गन्ने के यानी कि सुक्रे, सुक्रोज का जल अपघटन कराते हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। ओके, चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया था। दूसरा प्रश्न यहाँ पे है कि which of the functional group is not present in carbohydrate. Carbohydrate में कौन सा कार्यात्मक समूह मौजूद नहीं है? पहला ऑप्शन दिया गया ओ एच, दूसरा है सी एच ओ, तीसरा दिया गया कीटो और डी दिया गया है C double O H group. तो पहले ऑप्शन को हम टिक करते हैं ओ एच, ओ एच ग्रुप बिल्कुल प्रेजेंट होता है यहाँ पर, और दूसरा दिया गया है सी एच ओ। तो आप सभी को पता है कार्बोहाइड्रेट एल्डिहाइड और कीटो ग्रुप कंटेन करता है। सो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन, ये तीनों सही है। कीटो ग्रुप है, ये एल्डिहाइड ग्रुप है, ये क्या दिया गया अल्कोहलिक ग्रुप है। तो यहाँ पर C double O H group contain नहीं करता, ये मौजूद नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
दोस्तों आपको बता दें, इससे पहले अभी मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, अगर आप आपकी तैयारी कुछ भी नहीं है, यानी कि अगर आपने कुछ भी तैयारी नहीं की है तो आप हमारे सेकंड सेमेस्टर के प्लेलिस्ट में जाइए, वीडियो के प्लेलिस्ट में जाइए। आप प्लेलिस्ट में आप केमिस्ट्री के सेक्शन में जाएंगे, वहाँ पर आपको दो से तीन ओल्ड पेपर मिल जाएंगे अदर अदर यूनिवर्सिटी की। वो पेपर आप सॉल्व कर लीजिए और प्लस आपको मॉडल पेपर मिल जाएंगे, वही मॉडल पेपर आप देख लीजिए। आप 75 जो क्वेश्चंस आते हैं ना, 75 के 75 आप पक्का करके आएंगे, कंफर्म करके आएंगे, सही टिक करके आएंगे, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है और सभी रिपीटेड प्रश्न हैं दोस्तों, यहाँ से रिपीट होते हैं। यही प्रश्न अगर आप ओल्ड पेपर देखेंगे अदर यूनिवर्सिटी के, यानी सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन पेपर आप उठा करके देखेंगे सेकंड सेमेस्टर का, तो ये सारे प्रश्न भी आपको मिलेंगे। डीडी यूनिवर्सिटी में भी यहीं से मिलेंगे प्रश्न, ठीक है। तो कहने का मतलब है आप उनको भी सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। पूछा गया यहाँ पर कि conversion of glucose into monose is known as, glucose का मोनास में परिवर्तन किए जाना क्या कहलाता है। यहाँ पर आपका दिया गया है पहला ऑप्शन म्यूटारोटेशन, एपिमराइजेशन, ऑक्सीडेशन या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों ग्लूकोज का मोनास में जब परिवर्तन किया जाता है तो इसके परिवर्तन को एपी, एप, आ, एपीमेरीकरण कहलाता है। ये क्या कहलाता है? एपीमेरीकरण कहलाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर है। ग्लूकोज का मोनास में परिवर्तन क्या कहलाता है? एप, एपीमरीकरण कहलाता है, ठीक है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है जो कि पूछा गया था, name of the disaccharide which does not show mutarotation. उस डाइसैकेराइड का नाम बताइए जो परिवर्ती घूर्णन नहीं दर्शाता है। पहला ऑप्शन दिया गया लैक्टोज, माल्टोज, ग्लूकोज और सुक्रोज, ठीक है। अब इसमें पूछा गया है कि कौन सा परिवर्ती यानी म्यूटारोटेशन नहीं दर्शाता, तो इसमें से म्यूटारोटेशन कौन सा नहीं दर्शाता है? सुक्रोज। सुक्रोज ध्यान रखिएगा, ये म्यूटारोटेशन नहीं दर्शाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा चौथे प्रश्न का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है ग्लूकोज। ग्लूकोज है, पूछा गया ग्लूकोज इस, यहाँ पर दिया गया एल्डोहेक्सोस, कीटोहेक्सोस, ओलिगोसैकेराइड या नन ऑफ दी. तो ओलिगोसैकेराइड तो बिल्कुल नहीं हो सकता, और आप सबको पता है ग्लूकोज क्या होता है। ग्लूकोज दोस्तों एल्डोहेक्सोस होता है, यानी एल्डिहाइड ग्रुप कंटेन करता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर पूछा जाए कि फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज कीटो ग्रुप कंटेन करता है, ध्यान रखिएगा। फ्रक्टोज क्या कंटेन करता है? कीटो ग्रुप। और ग्लूकोज क्या कंटेन करता है? एल्डो, एल्डोहेक्सोस यानी कि एल्डिहाइड ग्रुप। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर है पांचवें प्रश्न का। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर छः है जो कि पूछा गया है कि an aldose is the converted into its next higher homologous by. एक एल, एक एल्डोज को इसके अगले उच्च होमोलांग में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा? किलियानी रिएक्शन के द्वारा या फिर दिया गया वोल्फ रिएक्शन, म्यूटा रोटेशन या नन ऑफ these. तो दोस्तों इस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर छः का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किलियानी रिएक्शन। किलियानी अभिक्रिया के द्वारा एक एल्डोज को इसके अगले उच्च होमोलांग में परिवर्तित किया जाता है। तो छठवें नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा option number A. Question number सात है आपका, जो कि पूछा गया है which of the following is a non reducing sugar. निम्नलिखित में से कौन सा शर्करा अपचायी नहीं है? तो दोस्तों अपचायी और गैर अपचायी शर्करा पहचानने के लिए आपको ध्यान रखना होगा कि ऐसा कंपाउंड जिसमें एल्डिहाइड और कीटो ग्रुप मुक्त रूप से उपलब्ध हों लेकिन वो मुक्त ना हों, ठीक है, उनको आप कहते हैं ना नॉन रिड्यूसिंग शुगर। तो यहाँ पर दिया गया ग्लूकोज, सुक्रोज, माल्टोस या लैक्टोज। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज जो है ये एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। ओके, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, जो कि पूछा गया है कि name of the method in which aldo D glucose, aldose जिसे क्या कहते हैं, डी ग्लूकोज कहते हैं, is converted into arabinose when it is the first treat with the bromine water. उस विधि का नाम बताइए जिसमें एल्डोस डी ग्लूकोज सबसे पहले ब्रोमीन जल के साथ अपक्रिया करके एरेबिनोस में परिवर्तित किया जाता है, वो कौन सा मेथड है? पहला दिया गया है वेवेल विधि, रफ विधि या डेमन विधि या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर आठ का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, रफ विधि द्वारा, रफ मेथड द्वारा ग्लूको यानी कि डी ग्लूकोज को ब्रोमीन जल के साथ अपक्रिया करके एब्रोनोस में एरेबिनोस में परिवर्तित किया जाता है। वो कौन सी विधि है? वो रफ की विधि है, रफ मेथड है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नौ आपका है दोस्तों, glucose and galactose are, glucose और गैलेक्टोज हैं, ये दोनों एनोमर हैं या फिर डाइसैकेराइड हैं या ओलिगोसैकेराइड हैं या एपीमर हैं। तो दोस्तों आप सबको पता होना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर कि ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये दोनों क्या हैं? ये एपीमर हैं। क्या हैं? एक दूसरे के एपीमर हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा नौ नंबर प्रश्न का। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, जो कि पूछा गया है कि hydrolysis of sucrose is called. Sucrose का जल अपघटन क्या कहलाता है? शर्करा का प्रतिलोम, साबुनीकरण, जलयोन या फिर उपरोक्त सभी।
Hydrolysis of sugar is called, तो hydrolysis of sugar is called inversion of sugar. क्या कहलाता है? इन्वर्जन ऑफ शुगर कहलाता है, यानी शर्करा का प्रतिलोमन कहलाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा दस नंबर प्रश्न का। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। आप सबसे मेरा निवेदन है, जितने भी छात्र छात्राएं हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सेकेंड सेमेस्टर की क्लास अब स्टार्ट हो चुकी है और अब आपकी नियमित क्लास संचालित की जाएगी, जिसमें आपके ऑल सब्जेक्ट सम्मिलित रहेंगे। मैं केमिस्ट्री का क्लास डेली प्रोवाइड कराने का प्रयास करूंगा। बाकी आपके तीन दिन जूलॉजी और तीन दिन आपकी बॉटनी की क्लास भी संचालित होगी। फिजिक्स और मैथ के जो भी स्टूडेंट हैं उनका मॉडल पेपर आप लोग को प्रोवाइड हो जाएगा, जल्द ही आपको मॉडल पेपर मिल जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप देखिए, पूछा गया Tollens reagent reduce the fructose due to. Tollens reagent reduce यानी टालन रेजेंट जो है किसके कारण टालन रेजेंट अभिकर्मक, टालन अभिकर्मक फ्रक्टोज का अपचयित करता है। तो पहला दिया गया है कि एसेट, एसेमेट्रिक कार्बन या presence of C H O group या presence of O H group या फिर दिया गया है एनुलाइजेशन यानी कि जिसे कहते हैं हिंदी में एनोलीकरण। तो दोस्तों टालन रेजेंट जो है वो टालन अभिकर्मक फ्रक्टोज का जो अपचयन करता है वो एलोनीकरण के द्वारा करता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न का जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह आपका है, how many optically active isomer form of the aldoses exist, यानी एल्डोहेक्सोस, माफ करिएगा यहाँ पर दिया गया है कि एल्डोहेक्सोस के कितने प्रकाश समावी संभव हैं, दो, चार, आठ या फिर सोलह। तो एल्डोहेक्सोस के प्रकाश समन्वय की जो संख्या होती है मैक्सिमम वो होती है सिक्सटीन, कितनी, सोलह। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन है, डी ऑप्शन है। यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, इसी प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में रिपीट होने हैं, very very most important questions. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, which amino acid has no asymmetric, asymmetric carbon, कौन से एमिनो अम्ल में कोई भी असममित कार्बन नहीं होता है। ऑप्शन दिया गया है ए जिसमें है हिस्टीडीन, ऑप्शन बी है ग्लाइसिन, ऑप्शन सी दिया गया है ए, ए एलानिन, ऑप्शन डी दिया गया है थ्रियोनिन। ठीक है, तो इसमें आपको क्या बताना था, एमिनो अम्ल जिसमें असममित कार्बन ना हो, तो असममित कार्बन ग्लाइसिन में नहीं है, किसमें नहीं है, ग्लाइसिन में असममित कार्बन नहीं है। बाकी हिस्टाडीन, एला, अ, एलानिन और थ्रियोनिन, इसमें असममित कार्बन की संख्या पाई जाती है, तो ग्लाइसिन में नहीं पाई जाती है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर यहाँ पर ग्लाइसिन। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह आपका है जो कि पूछा गया which of the following is non essential amino acid. निम्नलिखित में से कौन सा गैर आवश्यक एमिनो अम्ल है? ऑप्शन है ग्लाइसिन, एस्पार्टिक अम्ल, एलानिन या उपरोक्त सभी। तो आपको बता दें इस क्वेश्चन में आपके जो करेक्ट आंसर हैं ये ऑल ऑफ these होंगे, उपरोक्त सभी, क्योंकि इनमें गैर आवश्यक एमिनो अम्ल ग्लाइसिन भी है, एस्पार्टिक एसिड भी है और एलानिन भी है, ठीक है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही है, तीनों आपके सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों जो कि पूछा गया है कि what type a helix is observed in proteins. Protein में किस प्रकार की कुंडलिनी संरचना पाई जाती है? लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स या राइट हैंडेड हेलिक्स या फिर पैरेलल डबल हेलिक्स या फिर दिया गया है एंटी पैरेलल डबल हेलिक्स। तो इस क्वेश्चन में पंद्रह नंबर प्रश्न में आपके जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी, इसमें दक्षिणावर्ती कुंडलिनी पाई जाती है, राइट हैंडेड हेलिक्स पाई जाती है प्रोटीन में, यानी कि प्रोटीन जो है वो कौन सा संरचना ऑब्जर्व करता है तो वो राइट हैंडेड हेलिक्स यानी दक्षिणावर्ती कुंडलिनी ऑब्जर्व करती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी आपके सही आंसर हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह के। ओके, क्वेश्चन नंबर सोलह है जो कि पूछा गया lysine in is which types of amino acid. Lysine किस प्रकार का एमिनो अम्ल है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, basic amino acid, acidic amino acid, natural amino acid या फिर बीटा एमिनो एसिड। तो लाइसिन दोस्तों किस प्रकार का एमिनो अम्ल है? तो लाइसिन एक प्रकार का क्षारीय एमिनो अम्ल है जिसे इंग्लिश में कहते हैं बेसिक एमिनो एसिड। ओके, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटीन नंबर क्वेश्चंस का। आप सबसे निवेदन है कि आप सब कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए, कमेंट बॉक्स में आपने आंसर भी देने का प्रयास करिए, ठीक है। जिनको भी पता है इसका आंसर वो आंसर देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि the N terminal amino acid is a peptide identified by. Peptide का एन टर्मिनल एमिनो अम्ल किसके द्वारा पहचाना जाता है? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं कि कार्बोक्सी पेप्टाइड ए या फिनाइल आइसोटोसाइनाइड के द्वारा, या ऑप्शन सी दिया गया है कि ट्रिप्सिन, ऑप्शन डी दिया गया है इलास्टेस। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्वेश्चन में जो आपके सही आंसर हैं वो ऑप्शन बी होंगे, क्योंकि पेप्टाइड का एन टर्मिनल एमिनो अम्ल जो पहचाना जाता है वो फेनिल आइसो आस्थियोसाइनाइड के द्वारा पहचाना जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे सत्रह नंबर प्रश्न का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ बढ़ेंगे। अट्ठारहवां प्रश्न है a metal ion cofactor act as, यानी कि धातु आयन सहकारक व्यवहार करते हैं लुईस क्षार की तरह, लुईस अम्ल की तरह, या लुईस अम्ल या क्षार दोनों की तरह, या इनमें से कोई नहीं।
तो ए मेटल कोफैक्टर जो एक्स एस है, यानी कि एक धातु आयन सहकारिता व्यवहार जो करते हैं दोस्तों, वो लुईस एसिड की तरह करते हैं। किसकी तरह? लुईस अम्ल की तरह व्यवहार करते हैं। सो आपका जो 18 नंबर क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 19, जो कि है which of these is an enzyme. निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम है? ट्रिप्सिन, इंसुलिन या फिर दिया गया ग्लूटेन या कोलेजन। ठीक है, अब आपको इसमें पहचानना है कि कौन सा एक एंजाइम है। तो अब एंजाइम की पहचान करेंगे आप। पहला दिया गया ट्रिप्सिन, तो ट्रिप्सिन क्या है दोस्तों? यह एक प्रकार का एंजाइम है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। बाकी बात करें इंसुलिन क्या है, सभी लोग कमेंट करके बताइए इंसुलिन क्या है और कोलाजेन क्या है। कोलाजेन और इंसुलिन ये क्या है, आप सभी कमेंट करके बताइएगा। ये एंजाइम है, प्रोटीन है या फिर एक प्रकार के उत्प्रेरक हैं। क्वेश्चन नंबर 19 यहाँ पर मैं स्टार कर देता हूँ, आप सब इसका स्क्रीनशॉट करके आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करने का प्रयास करेंगे। हालांकि इसमें एंजाइम पूछा गया था, तो ट्रिप्सिन एक प्रकार की एंजाइम है, जो कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 20 है, जो कि पूछा गया कि protein denaturation occur in the presence of, यानी प्रोटीन का विकृतीकरण किसकी उपस्थिति में होता है? यूरिया, कार्बनिक विलायक, ताप या उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन में जो आपके सही आंसर हैं वो ऑप्शन नंबर डी होंगे, क्योंकि प्रोटीन का जो डीनेचुरेशन होता है, protein denaturation occurs in the presence of urea, organic solvent, heat, इन सब की उपस्थिति में होता है। सो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Question number 21 है आपका दोस्तों, जो कि पूछा गया है कि protein is a polymer made up of, बहुलक प्रोटीन किसका बना होता है? कार्बोहाइड्रेट का, एमिनो एसिड का, न्यूक्लिक एसिड का या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड का। तो जो बहुलक प्रोटीन होते हैं मित्रों, वो किससे बनी होती हैं? वो एमिनो अम्ल से मिलकर के बनी होती हैं। बहुलक protein are made up of amino acid. Option number B यहाँ पर आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे, सही जवाब हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, जो कि पूछा गया है कि which of the following technique is use to determine of protein structure. Protein संरचना के निर्धारण के लिए इनमें से किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो प्रोटीन की संरचना के निर्धारण के लिए दोस्तों इनमें से एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी का भी प्रयोग किया जाता है, क्रोमेटोग्राफी का भी प्रयोग किया जाता है और यूवी विजिबल का भी प्रयोग किया जाता है। सो यहाँ पर आपके जो सही आंसर होंगे वो हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के आंसर। जब भी प्रोटीन का निर्धारण हो कि प्रोटीन की संरचना का निर्धारण किस प्रकार से करते हैं, तो एक्स X-ray crystallography, UV visible के द्वारा भी किया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस है जो कि पूछा गया है कि amino acid are insoluble in, amino अम्ल किसमें घुलनशील आ, आ, मतलब घुलनशील होते हैं, एमिनो अम्ल घुलनशील होते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है C H three C double O H, C H three C double O H. दूसरा है C H three C L यानी कि C H C L three, chloroform, ethyl alcohol या फिर बेंजीन। तो आपको बताना है इसमें मेथिल एसीटेट में होते हैं या फिर क्लोरोफॉर्म या फिर एथिल एल्कोहल या बेंजीन, इन सब में से जो एमिनो अम्ल हैं वो घुलनशील होते हैं। तो एमिनो अम्ल किसमें घुलनशील होते हैं दोस्तों? तो बेंजीन में घुलनशील होते हैं। आपके ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेईस नंबर क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, monomer of nucleic acid is, nucleic अम्ल का एकलक है, न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोसाइड, एमिनो एसिड या कार्बोक्सिलिक एसिड। तो न्यूक्लिक अम्ल का एकलक पूछा गया, मोनोमर पूछा गया, मोनोमर ऑफ न्यूक्लिक एसिड। तो न्यूक्लिक एसिड का जो मोनोमर है वो है न्यूक्लियोटाइड। ध्यान रखिएगा, न्यूक्लियोटाइड्स जो है वो न्यूक्लिक एसिड का मोनोमर है। ठीक है, जब भी मोनोमर की बात हो, और ये क्वेश्चन रिपीट होंगे, ध्यान रखिएगा। मोनोमर जब भी पूछा जाएगा कि मोनोमर ऑफ न्यूक्लिक एसिड, तो आप ध्यान रखेंगे न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड नहीं लगा दीजिएगा, न्यूक्लियोटाइड। ओके, ऑप्शन ए यहाँ पर आपके सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, what is the structure of thymine. Thymine संरचना, थाइमीन की संरचना आपको बतानी है। थाइमीन का संरचना इनमें से कौन सा है? तो थाइमीन का जो संरचना है दोस्तों वो इस प्रकार से बनता है, मैं यहाँ पर बनाने का प्रयास करूँगा। ठीक है, एन एच और यहाँ पे आ जाएगा आपका सिंगल बॉन्ड, और यहाँ पे हो जाएगा C H three double bond O, और यहाँ पे हो जाएगा एच और एन, ये हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ। तो इस प्रकार से संरचना कौन सी है दोस्तों, प्रश्न पूछे जाएंगे, ध्यान रखिएगा ठीक इसी प्रकार से। तो यहाँ पर आपका सी आंसर सही होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, पच्चीस नंबर प्रश्न का, पच्चीस नंबर प्रश्न का जो है सी आंसर है, ये थायमीन की संरचना है, याद रख कर लीजिएगा। थायमीन और पैरासीटामोल, पैरासीटामोल का फॉर्मूला और संरचना यानी स्ट्रक्चर किस प्रकार से बनता है वो ध्यान रखिएगा, पूछा जाएगा आपसे। सी नंबर प्रश्न आपके यहाँ पर महत्वपूर्ण है, यानी आंसर सही है।
क्वेश्चन नंबर 26 है, nucleic acid on hydrolysis give. Nucleic अम्ल का जल अपघटन कराने पर क्या प्राप्त होता है? Only phosphoric acid, only sugar, only purine या शुगर प्यूरिन बेस या पिरामिडीन एंड फास्फोरिक एसिड। तो आपको बता दें दोस्तों, जब भी न्यूक्लिक अम्ल का जल अपघटन कराएँगे तो आपको शर्करा, प्यूरिन, क्षार, पिरामिडीन और फास्फोरिक अम्ल ये सभी प्राप्त हो सकते हैं। वो आपके कैटालिस्ट के ऊपर निर्भर करता है या आपके प्रोडक्ट के ऊपर निर्भर करता है कि आप किससे इसका जल अपघटन करा रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 27 जो कि पूछा गया है which base is not present in RNA. इनमें से कौन सा क्षार आरएनए में उपस्थित नहीं है? थायमीन, यूरेसिल, एडानिन या साइटोसिन। तो आरएनए में जो उपस्थित नहीं है दोस्तों वो है थायमीन। थायमीन आरएनए में नहीं उपस्थित है, बाकी यूरेसिल, एडानिन और साइटोसिन उपस्थित है। सो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा 27 नंबर क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 28 ध्यान दीजिएगा, जो कि पूछा गया which of these component of nucleotide is heterocyclic. Nucleotide का कौन सा अवयव विषम चक्रीय है? यहाँ पर पूछा गया है कि न्यूक्लियोटाइड का कौन सा एक है जो कि विषम चक्रीय है, फास्फेट, फास्फोरिक अम्ल, मोनोसैकेराइड या फिर एडानिन। तो इस क्वेश्चन में दोस्तों आपके जो सही आंसर है 28 नंबर प्रश्न का, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एडानिन आपके करेक्ट आंसर होंगे। इनमें से एडानिन न्यूक्लियोटाइड का कौन सा अवयव विषम चक्रीय है? तो इसमें से एडानिन जो है वो एक प्रकार का हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है। ऑप्शन डी यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएँगे, डी नंबर ऑप्शन। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 29 है जो कि पूछा गया है कि what is the hybridization of P and N in triphosphazene. Triphosphazene में फास्फोरस और नाइट्रोजन, ये पी इंडिकेट कर रहा है फास्फोरस और एन इंडिकेट कर रहा है नाइट्रोजन। ट्राइफॉस्जीन में फास्फोरस और नाइट्रोजन का संकरण पूछा गया क्या होगा? तो ट्राइफॉस्जीन में फास्फोरस और नाइट्रोजन का जो संकरण है दोस्तों वो है sp3, फास्फोरस में sp3 होगा और नाइट्रोजन में होगा sp2। सो इस प्रकार का कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपके सही आंसर होंगे, करेक्ट आंसर होंगे। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 30 जो कि पूछा गया था adenosine is an example of. Adenosine एक एग्जाम्पल है प्यूरिन बेस का या न्यूक्लियोसाइड का या फिर न्यूक्लियोटाइड का या फिर पायरिडॉक्सिन बेस का। तो एडानिन दोस्तों एक उदाहरण है न्यूक्लियोसाइड का। एडानिन किसका एग्जाम्पल है? न्यूक्लियोसाइड का एग्जाम्पल है। सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपके सही आंसर होंगे क्वेश्चन नंबर 30 के। 31 नंबर प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 31 जो कि पूछा गया है कि light scattering method use for the determination of.
प्रकाश प्राकिरण विधि से क्या निर्धारित किया जाता है? एम एन, एम डब्ल्यू दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो प्रकाश प्राकिरण विधि से निर्धारित जो किया जाता है वो एम डब्ल्यू किया जाता है, ठीक है, मॉलिक्यूलर वेट निर्धारित किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपके सही आंसर है। इकतीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है। ओके, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, the correct structure of paracetamol. अभी मैंने पैरासीटामॉल की चर्चा की थी। सो यहाँ पर पैरासीटामॉल का संरचना पूछा गया है कि पैरासीटामॉल का संरचना कौन सा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके जो सही आंसर हो जाएंगे बत्तीस नंबर प्रश्न के, वो हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ये आपका पैरासीटामॉल का संरचना दिया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बेंजीन के साथ ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है और N H C O C H three, ठीक है, ये पैरासीटामॉल का संरचना है और यही इसका फॉर्मूला होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, एस्पिरिन पूछा गया है कि aspirin is a, aspirin is a acetyl salicylic acid या बेंजिल सैलिसिलिक एसिड या क्लोरोबेंजोइक एसिड या फिर दिया गया है यहाँ पर एंथ्रालिनिक अम्ल। तो एस्पिरिन क्या होता है? एस्पिरिन जो है वो एक एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल है। एस्पिरिन क्या है? एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए है। ओके, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है जो कि पूछा गया है which among the following is not an antibiotic drugs. निम्नलिखित में से कौन सा एंटीबायोटिक दवा नहीं है? यहाँ पर पूछी गई एंटीबायोटिक दवा नहीं है, पेनिसिलिन, ऑक्सीटोन या फिर ऑफ्लोक्सिन या फिर टेट्रासाइक्लिन, ठीक है। तो इनमें से आपको एंटीबायोटिक दवा कौन सी नहीं है वो बतानी है। तो आपके जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा सही हो जाएगा दोस्तों? वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ओके दोस्तों, इसमें पहला ऑप्शन आप देखिए जो कि है पेनिसिलिन, ठीक है, पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक दवा है। बात करें ऑप्शन नंबर बी ऑक्सी, ऑक्सीटोसिन, तो ऑक्सीटोसिन एक प्रकार का हार्मोन्स है, ठीक है। सो यहाँ पर आपका ये आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, बी नंबर, ठीक है, ये आपका एंटीबायोटिक दवा नहीं है। सी ऑप्शन जो कि दिया गया है ओफ्लोकाक्सिन, ये भी आपका एक एंटी, एंटीबायोटिक दवा है और टेट्रासाइक्लिन भी आपका एंटीबायोटिक दवा है। केवल और केवल आपका ऑक्सीटोसिन जो है वो क्या है, एक प्रकार का हार्मोन्स है, ये आपका एंटीबायोटिक दवा नहीं है। सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस है जो कि पूछा गया है which drug is use to care H I V AIDS. H I V AIDS की रोकथाम के लिए किस औषधि का उपयोग किया जाता है? तो एच आई वी और एड्स की रोकथाम के लिए औषधि, जिस औषधि का प्रयोग किया जाता है वो है जूडोविडिन, ठीक है, जूडोवुडिन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number B. Question number छत्तीस है आपका, एस्पिरिन इज एन, एस्पिरिन है, एस्पिरिन नारकोटिक्स है, एंटीसेप्टिक्स है या एंटीपायरेटिक है या फिर एंटीबायोटिक है। तो एस्पिरिन दोस्तों क्या है? एस्पिरिन इज ए एंटीपायरेटिक यानी ज्वारनाशक होती है ये। सो ऑप्शन सी सही है यहाँ पर, एंटीपायरेटिक आपके करेक्ट आंसर है। एस्पिरिन जो है वो क्या है, ना कि एंटीबायोटिक भी नहीं है, ना ही एंटीसेप्टिक है, ना ही ये नारकोटिक्स है, ये एंटीपायरेटिक एजेंट है। ऑप्शन नंबर सी ड्रग्स है आपका, सी नंबर यहाँ पर, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सैंतीस नंबर प्रश्न है जो कि पूछा गया है कि phenol is highly corrosive substance but it's two zero point two percent solution use as. Phenol का अत्यधिक संक्षारक यौगिक है। फिनॉल जो है एक प्रकार का एक अत्यधिक संक्षारक यौगिक है, लेकिन इसका 0.2% विलयन प्रयोग में लाया जाता है, प्रतिजैविक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है या प्रतिरोधी यानी एंटीसेप्टिक के रूप में या फिर संक्रमणहारी के या फिर प्रतिस्टिमिन के द्वारा। तो दोस्तों आपको बता दें सैंतीस नंबर प्रश्न का क्वेश्चन जो है उसका आंसर हो जाएगा प्रतिरोधी एंटीसेप्टिक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। सो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। फिनॉल एक अत्यधिक संक्षारक यौगिक है, लेकिन इसका 0.2% विलयन, विलयन प्रयोग में लिया जाता है, किसके? प्रतिरोधी एंटीसेप्टिक के रूप में लिया जाता है। बी नंबर ऑप्शन आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है जो कि पूछा गया है कि rational approach of drug design is, drug के संश्लेषण के लिए तर्क संगति मूल्यांकन क्या है? पहला दिया गया molecular orbital approach, molecular conductivity approach या फिर ऑल ऑफ these. तो अड़तीस नंबर प्रश्न के जो सही आंसर हो जाएंगे वो हो जाएंगे ऑल ऑफ these, आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ये सभी एक प्रकार के तर्क संगत मूल्यांकन हैं, ठीक है। तो यहाँ पर rational approach of drug design is quantum mechanical approach, molecular approach और मॉलिक्यूलर कंडक्टिविटी अप्रोच, ये तीनों आपके सही आंसर होंगे। सो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न दिया गया है कि एसाइक्लोवीर, ऐसा एसाइक्लोवीर इज यूज्ड एज, ठीक है, एसाइक्लोवीर उपयोग में लाया जाता है यहाँ पर एंटीवायरल ड्रग के रूप में या फिर एंटी एजेंट, एंटी एंजीनल दवा के रूप में, यानी एंटीजनल ड्रग के रूप में, या फिर एंटीफंगल ड्रग्स के लिए में, या फिर एंटीसेप्टिक ड्रग्स के रूप में। तो यहाँ पर उनतालीस नंबर क्वेश्चन के जो सही आंसर होंगे वो हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, प्रत्यय विषाणु दवा। ठीक है, Acyclovir is use as antiviral drugs. So यहाँ पर ऑप्शन ए सही है दोस्तों। उनतालीस नंबर प्रश्न का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए नंबर। ठीक है, एसाइक्लोविर यूज किया जाता है वो किया जाता है एंटीवायरल ड्रग्स के रूप में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चालीस, जो कि दिया गया है कि which of the following is sulpha drug, इनमें से कौन सी सल्फा ड्रग्स है? ऑप्शन ए दिया गया है सल्फा पायरिजीन, ऑप्शन बी दिया गया है दोस्तों सल्फा पायरिडीन, ऑप्शन सी है सल्फा गुआनिडीन, ऑप्शन डी दिया गया ऑल ऑफ these, ये सभी। सो यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर चालीस के जो करेक्ट आंसर हैं वो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी, ये सभी आपके करेक्ट आंसर हैं। ये प्रकार के सल्फा ड्रग्स हैं, ये सभी प्रकार के सल्फा ड्रग्स हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है जो कि पूछा गया है कि name of the medicine use for the treatment of malaria, उस औषधि का नाम बताइए जो मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए दिया गया है यहाँ पर बुफ्रेन, ऑप्शन बी है एस्प्रिन, सी दिया गया है क्लोरोक्विन, ऑप्शन सी है पैरासीटामोल। तो मलेरिया के उपचार में जिस दवा का प्रयोग किया जाता है वो है क्लोरोक्विन। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है जो कि पूछा गया है कि Bragg's law is given by the equation, Bragg का नियम किस समीकरण द्वारा दिया जाता है? तो ब्रैग्स का इक्वेशन किस समीकरण द्वारा दिया जाता है? तो N lambda equal to two D sine theta. So यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा मित्रों? हो जाएगा option number B, N lambda equal to two D sine theta आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या कह रहा है? पूछ रहा है कि cubic crystal system has the follow following unit cell dimensions. एक घनीय क्रिस्टल प्रणाली में निम्नलिखित में से एकक सेल आयाम होते हैं। तो एकक सेल जो आयाम होते हैं मित्रों वो क्या होता है? वो A equal to B equal to C and alpha equal to beta equal to gamma equal to ninety degree होता है। सो यहाँ पर सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न आपके एग्जाम में रिपीट होने हैं, ध्यान रखिएगा, और आपका ब्रैग्स का इक्वेशन भी रिपीट होगा। ये दो प्रश्न आपके एकदम से हंड्रेड परसेंट है, कंफर्म है, जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है जो कि पूछा गया कि आक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है, इनमें से कौन सा आक्रिस्टलीय ठोस है? कांच, N A C L, C S C L या M G C L two. तो इसमें से आक्रिस्टलीय जो ठोस है वो है कांच। कांच एक प्रकार का आक्रिस्टलीय ठोस है। सो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौवालीस का आंसर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है जो कि पूछा गया है कि the radius of an ion in a body centred cubic of it is a. एक अंतः केंद्रित घनीय किनारे ए में एक आयन की त्रिज्या क्या है? तो जो आयन की इसमें त्रिज्या होगी वो क्या होगी दोस्तों? वो होगी इसमें root three A upon four. तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। सही आंसर कौन सा है यहाँ पर? बी नंबर आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, यहाँ पर सही आंसर कौन सा हो जाएगा? बी नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है जो कि पूछा गया है कि what will be the Miller indices for a plane given intercept three A six B two C on the X Y Z axis respectively. ठीक है, यहाँ पर दिया गया है कि एक्स वाई और जेड अक्ष पर दिए गए अंतःखंड थ्री ए सिक्स बी व टू सी तल के मिलर घातांक क्या होंगे? तो मिलर इंडेसेस आपको बनानी होगी। ठीक है, मिलर इंडेसेस जब आप बनाएंगे तो उस प्रकार से आप इसके इक्वेशन के द्वारा इसको सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर मिलर इंडिसेस से दो प्रश्न आने हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसके लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो मैंने बताया है वो आप सॉल्व कर लीजिएगा, और मॉडल पेपर मैं अभी आपको प्रोवाइड कराऊंगा। फिलहाल कल की क्लास में एक और मॉडल पेपर मैं आपको दूंगा जो कि जो कि मेरे द्वारा बनाया गया रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, तो उसमें आपको मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगा। ठीक है, अब इसमें जो आंसर आएगा दोस्तों, यहाँ पर फिलहाल इतना समय नहीं है कि इस क्वेश्चन को आप फिगर बना करके इक्वेशन के द्वारा इसको सॉल्व किया जा सके। तो फोर्टी नंबर फोर्टी सिक्स का जो सही आंसर इसमें आएगा वो आपका आएगा दो सौ तेरह। यहाँ पर कौन सा आंसर हो जाएगा? Two one three, two one three आएगा। देखिए यहाँ पर हो जाएगा टू, ठीक है, वन और ये थ्री। आप समझ रहे हैं, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आंसर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए थ्री सिक्स और टू है, तो आप टू वन थ्री लिख सकते हैं इसको। कैसे? यहाँ पर थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स और टू वन जा टू। तो इसको आप अपने भाषा में अगर आप शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल मैं आपको दूं, अगर यहाँ पर दे दिया जाए फोर ए एट बी और यहाँ पर दे दिया जाए थ्री, तो आप किस प्रकार से इसका आंसर कर सकते हैं। अगर आपको कुछ नहीं पता, वो आपको आंसर ही करना है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर टू लिखेंगे, यहाँ पर वन लिखेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, थ्री कर देंगे, three one two one three, यहाँ भी आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसका आंसर कर सकते हैं। हालांकि ये मैं वैसे ट्रिक बता रहा हूँ, जब कुछ भी ना पता हो आपको आंसर ना पता हो। ठीक है, फिलहाल आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये आपके इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस दिया गया है, जो कि पूछा गया है the coordination number of N A in N A C L. N A C L structure में आपको एन ए का कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है। तो एन ए सी एल में जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो होता है सिक्स अनुपात सिक्स होता है, दोनों बराबर होता है। ठीक है, एन ए का पूछा जाए चाहे सी एल का पूछा जाए, तो एन ए का सिक्स और सी एल का सिक्स। सो अब यहाँ पर पूछा किसका गया है, एन ए का पूछा गया है, तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पर आपके करेक्ट आंसर होंगे। ठीक है, अनुपात जो है वो सिक्स अनुपात सिक्स है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, जो कि पूछा गया crystal structure of the caesium chloride is C S C L दिया गया है, C S C L caesium chloride का संरचना क्या होता है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक होता है यानी कि बी सी सी होता है या एफ सी सी होता है या फिर सिंपल क्यूबिक होता है या फिर हेक्सागोनल होता है। तो सीजियम क्लोराइड की जो संरचना होती है वो होती है बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, बीसीसी होती है। आपके जो सही आंसर हो जाएंगे वो हो जाएंगे अंतः केंद्रित घनीय यानी कि बॉडी सेंटर्ड आपके सही आंसर हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। ठीक है, जब भी प्रश्न आए कि बताइए सी एस सी एल का स्ट्रक्चर कैसा होगा, तो ये होगा बी सी सी होगा। ठीक है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। अगला प्रश्न है दोस्तों एलिमेंट्री एलिमेंट्स ऑफ सिमेट्री। तो एलिमेंट्स ऑफ सिमेट्री पूछा गया है, सममित के तत्व हैं, plane of symmetry, axis of symmetry, centre of symmetry, ये सभी दोस्तों आपके एलिमेंट ऑफ सिमेट्री हैं। सो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑल ऑफ दी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचास, जो कि पूछा गया आपका Teflon is an example of. Teflon एक उदाहरण है समबहुलक, विषम बहुलक, योगात्मक बहुलक या ए व सी दोनों। तो टेफ्लॉन जो है दोस्तों वो आपका होमो पॉलीमर भी है और एडिशन पॉलीमर भी है, तो यहाँ पर डी आंसर टिक करेंगे। कौन सा ऑप्शन डी, ए व सी, ये दोनों आपके सही हैं। टेफ्लॉन का एक उदाहरण है होमोपॉलीमर का भी और एडिशन पॉलीमर का भी। क्वेश्चन नंबर इक्यावन आपका है, जो कि पूछा गया है कि which of the following is a natural polymer, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? सेलुलोज, और पॉलीथीन, बैकेलाइट या टेफ्लॉन। तो दोस्तों इनमें से आपको पता करना है प्राकृतिक बहुलक। तो प्राकृतिक बहुलक जो है वो सेलुलोज, सेलुलोज जो है एक प्रकार का प्राकृतिक बहुलक है। सो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, cellulose is a natural polymer. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बावन, जो कि पूछा गया nylon silk Dacron are. Nylon silk और डेक्रान क्या है? एक प्रकार के प्लास्टिक हैं या फिर ये फाइबर्स हैं या फिर इलास्टोमर्स हैं या नन ऑफ these. तो आपको बता दें नायलॉन सिल्क और डेक्रान जो हैं वो एक प्रकार के रेशा हैं जिसे फाइबर्स कहते हैं। ठीक है, तो एक प्रकार के ये फाइबर हैं। बी नंबर ऑप्शन आपके सही आंसर हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर बावन का। क्वेश्चन नंबर तिरपन है दोस्तों, which one of the following is thermosetting polymer. निम्नलिखित में से कौन सा थर्मोसेटिंग बहुलक है? नायलॉन सिक्स, पॉलीवाइनिल क्लोराइड यानी पीवीसी या बैकेलाइट या फिर टेफ्लॉन। तो इनमें से थर्मोसेटिंग बहुलक कौन सा है? तो थर्मोसेटिंग बहुलक जो है वो बैकेलाइट। बैकेलाइट क्या है? एक प्रकार का थर्मोसेटिंग बहुलक है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर चौवन है कि molecular mass of the polymers is determinated by using. बहुलकों का आणविक द्रव्यमान ज्ञात किया जाता है। बहुलकों का आणविक द्रव्यमान ज्ञात किया जाता है। यहाँ पर दिया गया है ओसोमेट्री विधि द्वारा या लाइट स्कैटरिंग मेथड या अल्ट्रीफिकेशन के द्वारा या फिर आल। तो यहाँ पर आप कौन सा आंसर टिक करेंगे? डी नंबर टिक करेंगे, आल। इन सभी मेथड का प्रयोग करके आणविक द्रव्यमान ज्ञात किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए भैया आप सब लोग उबन तो नहीं हो रही है, आज थोड़ा सा क्लास लॉन्ग टर्म पर चलेगी, पूरा का पूरा प्रश्न पत्र मैं सॉल्व कराने वाला हूँ। सो सभी लोग पानी वानी पी लीजिए, ठीक है। और जो भी छात्र छात्राएं हमारे इस चैनल से जुड़े हैं तो थोड़ा मदद करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। बस यही आपकी फ़ीस है, बिल्कुल मुफ्त में आपको क्लास दी जाती है। थोड़ा सा आप सब सहयोग करेंगे तो आप सबकी जो नेक्स्ट क्लासेस हैं या नेक्स्ट ईयर की यानी कि आपकी थर्ड सेमेस्टर की क्लासेस हैं वो और अच्छे ढंग से संचालित की जा सकेंगी, जिसमें आपके प्रत्येक सब्जेक्ट के टीचर भी रहेंगे। सो आप सबसे बस यही निवेदन है कि आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास का नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलता रहे। और जितने भी छात्र छात्राएं हमारे से वीडियो को देख रहे हैं अभी भी फिलहाल, लास्ट में जब भी आपकी क्लास समाप्त हो तो अपना आप फीडबैक ज़रूर दीजिए। आपके फीडबैक के अनुसार जो इसमें त्रुटियां होती हैं, जो क्लास में जो फिर आप, आपकी आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सभी आप पेस्ट करने का प्रयास करिए ताकि आप सबका जो भी क्वेश्चंस है उसका आंसर मैं दे सकूं, ठीक है। तो चलिए अब पचपन नंबर प्रश्न से आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन था कि कौन सा प्राकृतिक बहुलक नहीं है, ऊन, सिल्क, चमड़ा या फिर नायलॉन।
तो इनमें से प्राकृतिक बहुलक नहीं है, ये पूछा गया भाई। पचपन नंबर प्रश्न में जो सही आंसर होगा वो नायलॉन। नायलॉन जो है एक प्रकार का प्राकृतिक बहुलक नहीं है, ठीक है। बाकी अगर बात करें ऊन, तो ये भी एक प्रकार के प्राकृतिक यानी नेचुरल पॉलीमर के अंतर्गत आते हैं, और सिल्क भी आता है और चमड़ा भी आता है। तो डी नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन, जो कि पूछा गया कि जिगलर नट्टा उत्प्रेरक हैं। ये क्वेश्चंस ऑल यूनिवर्सिटी अब तक पहुंच चुकी हैं, लगभग लगभग जहाँ जहाँ पर भी objective एग्जाम हुए हैं mcq मोड में, वहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जरूर गया है। और ये पहला जो अभी मैंने बताया कि प्राकृतिक बहुलक नहीं है, ये भी पूछा गया है। तो छप्पन नंबर प्रश्न में जिगलर नट्टा उत्प्रेरक पूछा गया है, तो जिगलर नट्टा उत्प्रेरक जो है दोस्तों वो कौन सा है, यहाँ पर बी नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर है, R three A L T I C L four. ये क्या है, एक प्रकार का जिगलर नाटा उत्प्रेरक है। ये सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में भी पूछा गया था और डी डी यू यूनिवर्सिटी में भी पूछा जा चुका है। और ये देख सकते हैं दो हज़ार बाईस सत्र का क्वेश्चन पेपर है राजा महेंद्र प्रताप सिंह अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का, जो कि वहाँ भी पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आप सब इस क्वेश्चन को ध्यान से देख करके तैयार कर लीजिएगा। सत्तावन नंबर प्रश्न है, which is not correct about the polymer. इनमें से बहुलक के बारे में कौन सा सही नहीं है। ऑप्शन ए है polymer does not carry any charge, बहुलक में कोई आवेश नहीं होता, तो बिल्कुल ये चीज़ सत्य है कि बहुलक में कोई भी आवेश नहीं होता। अगला दिया गया B number option. B number option क्या कह रहा है कि the polymer has a high viscosity, बहुलक की श्यानता बहुत अधिक होती है, बहुलक की श्यानता बहुत अधिक होती है, तो ये भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी है द पॉलीमर्स स्कैटरिंग लाइट, बहुलक प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं, ये भी आपका सही है। ऑप्शन नंबर डी देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है द पॉलीमर हैज दो मॉलिक्यूलर वेट, बहुलक में कम आणविक भार होता है, ये गलत है, बहुलक में अधिक आणविक भार होता है, ठीक है। ये मॉलिक्यूलर, ये आपके इसके सापेक्ष में यानी कि पॉलीमर के बारे में ये सही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, जो कि पूछा गया है कि प्राकृतिक बहुलक के लिए बहुविक्षेपण सूचकांक होता है। तो प्राकृतिक बहुलक के लिए जो बहुविक्षेपण सूचकांक है वो कितना होता है, वो वन होता है, ध्यान रखिएगा वन होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का। ये क्वेश्चन रिपीट होगा मित्रों, ध्यान दे लीजिएगा, वन आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जब भी पूछा जाए कि प्राकृतिक बहुलक के लिए बहुविक्षेपण सूचकांक, तो आप बताएंगे कितना, वन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, थर्मोप्लास्टिक है, रेखीय बहुलक है या अत्याधिक क्रॉस लिंकक बहुलक है, या ए व बी दोनों है, या फिर क्रिस्टलाइन है या क्रिस्टलीय है, ठीक है। तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक है, तो थर्मोप्लास्टिक एक लीनियर पॉलीमर है, क्या है, एक प्रकार का लीनियर पॉलीमर है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ, जो कि दिया गया है कि पॉली Poly dis dispersity index is defined as, बहुविक्षेपण सूचकांक को परिभाषित किया जाता है। तो बहुविक्षेपण सूचकांक को जो परिभाषित किया जाता है दोस्तों वह किया जाता है M W upon M N, molecular weight upon molecular number. ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी आपका सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर यहाँ पर सही आंसर हो जाएंगे आपके। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन के जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर इकसठ है, नियोप्रीन रबर एक बहुलक है, neoprene rubber is a polymer of. तो नियोप्रीन रबर एक प्रकार का बहुलक है, किसका बहुलक है दोस्तों, वो क्लोरोपिन का है या ब्यूटाडाइन का दिया गया है या फिर आइसोप्रीन का है या स्टायरीन का है। तो नियोप्रीन रबर जो बहुलक है वो क्लोरोपिन का है, किसका, क्लोरोपिन का एक प्रकार का बहुलक है। इकसठ नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बासठ, जो कि पूछा गया है कि addition polymerization is also known as, योग बहुलकीकरण क्या कहलाता है? स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहलाता है या चैन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहलाता है या फिर होमो पॉलीमराइजेशन कहलाता है या को पॉलीमराइजेशन कहलाता है। तो योग बहुलकीकरण क्वेश्चन नंबर बासठ का जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी, श्रृंखला वृद्धि बहुलकीकरण कहलाता है, चैन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहलाता है। योग बहुलकीकरण क्या कहलाता है, चैन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहलाता है। सो ऑप्शन नंबर बी आपके यहाँ पर सही आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, which one is a polyamide, कौन सा एक पॉलीएमाइड है, रेयान, टेरिलीन, नाइलॉन या फिर ऑरलॉन। तो इसमें से सही आंसर कौन सा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पॉलीएमाइड कौन सा एक पॉलीएमाइड है। तो पॉलीएमाइड क्वेश्चन नंबर तिरसठ का जो सही आंसर है वो नाइलॉन, नाइलॉन एक प्रकार का पॉलीएमाइड है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके सही जवाब हो जाएंगे, करेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौंसठ दिया गया है, टेरिलीन और Dacron is a condensation polymer of ethylene glycol and, terylene या डेक्रान एथिलीन ग्लाइकॉल और ये किसका बहुलक है, संघनन किसका बहुलक है। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ में आपके जो सही आंसर हैं वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा, डी नंबर, टेरिथेलिक अम्ल। टेरिलीन या डेक्रान एथिलीन ग्लाइकॉल और टेरिथेलिक अम्ल का संघनन बहुलक है। सो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही आंसर है, करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है जो कि पूछा गया गट्टा पर्चा इस, गट्टा पर्चा हो, होता है एक प्रकार का पॉली आइसोब्यूटा ब्यूटा ब्यूटाइलिन या ऑप्शन बी दिया गया सिस पॉली आइसोप्रीन, ट्रांस पॉली आइसोप्रीन या फिर पॉली इथाइलिन।
ये क्वेश्चन पहली बार मैं देख रहा हूँ इस क्वेश्चन में, ठीक है, प्रश्न पत्र में, और मैंने, मुझे अभी तक ये प्रश्न नहीं मिला है। फिलहाल मैंने जो बताया है वो आपके सिलेबस में भी मैंने नहीं बताया है, और ये प्रश्न हालांकि सिलेबस में है लेकिन objective मोड में मुझे देखने को ये क्वेश्चन नहीं मिला, ठीक है। तो पैंसठ नंबर प्रश्न, ये गट्टा पर्चा क्या होता है, इसका आप लोग कमेंट सेशन में कमेंट करके आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। फिलहाल मुझे तो इसके बारे में अभी एग्जैक्टली नहीं पता है, तो मैं कमेंट जो है इसका सर्च करके मैं कमेंट सेशन में इसका आंसर देने का प्रयास करूंगा 65 नंबर क्वेश्चन का। अगर आपको पता है तो आप आंसर करिएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर छियासठ है, आरलान बहुलक है वाइनल क्लोराइड का, वाइनल क्लोराइड या वाइनल साइनाइड का, या फिर साइट्रीन का, या इनमें से कोई नहीं। तो आरलान जो एक बहुलक है, आरलान किसका बहुलक है दोस्तों? तो ये बहुलक है वाइनल साइनाइड का, वाइनल साइनाइड का साइनाइड का बहुलक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा छियासठ नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ दिया गया है, अणुओं की समान संख्या मिलाई जाती है जिसके अणुभार हैं। अणुओं की समान संख्या equal number of molecular with M one equal to ten thousand and M two equal to one lakhs are mixed, calculate the M N number average molecular mass. Average molecular mass यहाँ पर ज्ञात करना है। तो जब आप इसका एवरेज मॉलिकुलर मास निकालेंगे तो इसमें जो संख्या आएगी वो कितनी आएगी? तो दोस्तों एवरेज मॉलिकुलर यानी एम एन नंबर आपको यहाँ पर निकालना है। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चंस खूब पूछे जाते हैं, एक प्रश्न यहाँ से हर बार बनता है और इस बार भी बनेगा, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का। तो इसमें एम वन और एम टू के का मान दिया गया है, जिसमें से एम एन का बताना है आपको, एम एन नंबर यानी नंबर एवरेज मॉलिकुलर मास आपको फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन में जब सॉल्व करेंगे आप लोग तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा पचपन थाउजेंड। सो यहाँ पर आपके जो सही आंसर आएंगे वो बी नंबर आएंगे। इसको सॉल्व करने की विधि मैं इससे दो से तीन प्रश्न आपको सॉल्व कराऊंगा नेक्स्ट मॉडल पेपर में। ओके, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का। अगला प्रश्न देखिए जो कि दिया गया है अड़सठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा योग बहुलकीकरण नहीं होता है? वाइनिल, बेंजीन, या फिर दिया गया है प्रोयालिन, या फिर इथेन, या फिर इथाइन। तो इनमें से आपसे पूछा गया है कि कौन सा योग बहुलकीकरण नहीं होता है। योग बहुलकीकरण इनमें से इथे, इथेन जो है ये योग बहुलकीकरण नहीं होता है, बाकी ये सभी योग बहुलकीकरण है। सी नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर दिया गया है कि in free radical mechanism in the the step in which two very large free radicals combine to each other it called. मुक्त मूलक क्रियाविधि वह पद है जिसमें दो बड़े मुक्त मूलक आपस में जुड़ते हैं, क्या कहलाता है? श्रृंखला पद कहलाता है, चैन चैन इंटेंटिंग स्टेप कहलाता है, या फिर श्रृंखला चरण संचारण पथ कहलाता है, या श्रृंखला समाप्त पथ कहलाता है, या श्रृंखला वृद्धि कहलाता है, यानी चैन ग्रोथ स्टेप कहलाता है, या फिर चैन टर्मिनेटिंग स्टेप कहलाता है, या प्रोपेगेशन स्टेप कहलाता है। तो मुक्त मूलक क्रियाविधि का वह पद जो कि मुक्त मूलक आपस में जिसमें जुड़ते हैं वो क्या कहलाता है? वो श्रृंखला पद समाप्त कहलाता है, यानी चैन टर्मिनेटिंग स्टेप कहलाता है। क्या कहलाता है? चैन टर्मिनेटिंग टर्मिनेटिंग स्टेप कहलाता है। सो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है उनहत्तर नंबर प्रश्न का। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, the example of azo dye is. Azo रंजक का इनमें से उदाहरण है। तो एजो रंजक का जो उदाहरण है दोस्तों वो है मेथाइल ऑरेंज। मेथाइल ऑरेंज जो है वो एक प्रकार का एजो रंजक है। क्या है? एजो रंजक है मेथाइल ऑरेंज। ऑप्शन बी यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे। बाकी सभी जो दिए गए हैं वो अलग अलग है, लेकिन यहाँ पर मेथाइल ऑरेंज जो है वो एजो रंजक है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है दोस्तों, पूछा गया malachite green is a types of, malachite green is a types of dye. Malachite green निम्न में से किस प्रकार का रंजक है? एजोडाइन है, या फिर टाइप टाइप फेनिल मीथेन डाई है, या फिर वेट डाई है। तो मैलेकाइट ग्रीन जो है वो एक प्रकार का टाइफिनाइल मेथेन रंजक है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे सेवेंटी वन क्वेश्चन का, seventy number one. Question number बहत्तर है, seventy two, which one is naturally occurring dye dye, कौन सा प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला रंजक है? Malachite green, Congo red, methyl orange या फिर इंडिगो। तो इनमें से पूछा गया कि प्राकृतिक रूप में पाया जाने वाला, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा इंडिगो। इंडिगो जो है प्राकृतिक रूप में पाया जाने वाला एक प्रकार का रंजक है, बाकी इनमें प्राकृतिक रंजक नहीं है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर होगा, इंडिगो आपके करेक्ट आंसर है यहाँ पर। ओके, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, रंग देने वाले समूह को क्या कहते हैं? Colour producing group are called auxochrome या फिर क्रोमोगेन यानी जिसको वर्ण कोत्पादक कहते हैं, या ऑप्शन सी दिया गया है क्रोमोफोर्स, इसे वर्णमूलक कहते हैं, या ऑल ऑफ एबव। तिहत्तर नंबर प्रश्न का जो सही आंसर है वो मित्रों हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वर्णमूलक। वर्णमूलक रंग देने वाले समूह को क्या कहते हैं? वर्णमूलक कहते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर। चौहत्तर नंबर प्रश्न दिया गया है, in the preparation of indigo dye N phenyl glycine is converted to indoxyl and by the use of. Indigo रंजक में एन फिनाइल ग्लाइसिन का उपयोग इंडॉक्सिल में परिवर्तित हो जाता है। N A N N A N H two K O H या हीट या फिर उपरोक्त सभी यानी ऑल ऑफ this.
इस क्वेश्चन का आंसर आपका होगा ऑल ऑफ these, यानी ये सभी होगा। जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो, इंडिगो रंजक बना रहे हो, तो एन फिनाइल ग्लाइसिन का जो उपयोग किया जाता है, उपयोग में जो इंडॉक्सिन में जो परिवर्तित होता है वो N A N H two भी हो सकता है, के ओ एच यानी पोटेशियम ऑक्साइड भी हो सकता है, हाइड्रोक्साइड भी हो सकता है, ठीक है, या फिर आपका हीट भी हो सकता है। तो इसमें ये तीनों आपके सम्मिलित होंगे। सो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा और ये रिपीट हो चुका है दोस्तों, तीन यूनिवर्सिटी इस क्वेश्चन को पूछ चुकी हैं, सो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस प्रश्न पत्र का लास्ट प्रश्न है, which of the following is incorrect pair, निम्नलिखित में से कौन सा त्रुटिपूर्ण युग्म है? इनमें से कौन सा त्रुटिपूर्ण युग्म है? आपके पहले ऑप्शन दिए गए हैं कि फिनोलेप्थीन और एंथ्राक्विनोन रंजक, ऑप्शन बी दिया गया है एलिजरीन और एंथ्राक्विनोन रंजक, तो ये आपके तो सही आंसर है। सी आपका दिया गया कांगो रेड एजो रंजक, ये भी आपका सही है। डी आपका मेथाइल ऑरेंज और एजोडाई, ये भी सही है। लेकिन ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा। फिनोलेप्थीन और जो दिया गया एंथ्राक्विनोन रंजक, ये एंथ्राक्विनोन रंजक नहीं है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर गलत सुमेलित है, ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। इस प्रश्न पत्र में 75 क्वेश्चंस पूछे गए थे और अगर ये 75 प्रश्न आपने तैयार कर लिए तो आप ये मानकर चलिए इस प्रश्न पत्र से 40 प्लस क्वेश्चंस आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा।